नमस्कार दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं cream cheese. ये घर के सामान से बहुत ही जल्दी बनने वाली रेसिपी है, बहुत बढ़िया बनता है और इसे कई रेसिपी में यूज़ कर सकते हैं हम। आइए देखते हैं। इसके लिए मैंने एक लीटर दूध लिया है और उसे गर्म करने के लिए रख दिया है और इधर मैंने हाफ टी स्पून साइट्रिक एसिड को आधा कप पानी में घोल लिया है और एक खट्टा पानी बना लिया उससे। अब दूध उबल गया हमारा, हम उसे नीचे उतार कर उसमें धीरे धीरे ये पानी डालेंगे। आप इसकी जगह विनेगर का भी यूज़ कर सकते हैं या आधा नींबू का रस का भी यूज़ कर सकते हैं और दूध को हम फाड़ लेंगे। छेना बन जाएगा हमारा। छेना बना के हम इसे थोड़ा अच्छे से धो लेंगे, ठंडा पानी डालेंगे और ताकि इसकी ये खटास निकल जाए और अच्छे से दबा के निचोड़ लेंगे। निचोड़ने के बाद हम इसे एक मिक्सर जार में लेंगे और उसमें आधा चम्मच नमक डालेंगे और अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। अब यहाँ पर कभी-कभी क्या होता है कि ज़्यादा निचोड़ने में पानी आ जाता है तो हमारा ये जो cream cheese है वो थोड़ा सा गाढ़ा होता है। शुरुआत में हम इसे थोड़ा सा पतला रखेंगे, अगर गाढ़ा हो गया हमारा तो हम यही पानी जो हमने निकाला है छेने से वही एक चम्मच डाल के फिर से ग्राइंड कर लेंगे। थोड़ा सा पतला होना चाहिए क्योंकि ये ठंडा होने के बाद फिर से थोड़ा गाढ़ा हो जाता है और ये कई रेसिपी में काम आता है, जैसे चीज़ केक बनाने के लिए या कोई केक की फ्रॉस्टिंग बनाने के लिए या सैलेड की ड्रेसिंग बनाने के लिए। इस तरह आप ये बहुत अच्छा बनता है, होममेड है और बहुत ही कम सामान में बनता है और मार्केट से आधे से भी कम रेट में होता है ये। और छोटे शहरों में जहाँ नहीं वो मिलता है उनके लिए ये बहुत ही बढ़िया एक रेसिपी है। आप ज़रूर ट्राई कीजिए घर पर। और इसे फ्रिज में चार से छः दिन हम स्टोर कर सकते हैं। ये बिल्कुल भी दानेदार नहीं होगा, नीचे के कंपार्टमेंट में रखिए, बहुत ही बढ़िया बना है। एक लीटर दूध से करीब 300 ग्राम हमारा cream cheese बनता है। अगर आपके यहाँ पे दूध थोड़ा पतला आता है तो आप इसमें फ्रेश क्रीम या घर की एक कटोरी मलाई भी डाल सकते हैं। इससे बहुत ही बढ़िया बनता है। आप देख रहे हैं कितना बढ़िया एकदम स्मूथ बना है। अब इसे क्लीन पेपर लगाकर फ्रिज में रख दें। दो से तीन घंटे में ये सेट हो जाएगा। फिर आप किसी भी रेसिपी में इसे यूज़ कर सकते हैं।